अस्सलामुअलैकुम। बिल्कुल Authentic तरीके से highway style chicken tikka balochikarahi मैं आज आपको बनाना सिखाऊंगी और जो भी चेंजिंग मैंने की है, थोड़ी बहुत जो भी की है वो मैं आपको बता दूंगी, ताकि आप अगर Authentic balochikarahi खाना चाहते हैं highway स्टाइल में तो आपको उसी की रेसिपी मिल जाए। जो भी चेंजिंग मैं करूँगी मैं आपको बताती रहूँगी, आपको आपकी मर्ज़ी, अगर आप वो करना चाहते हैं तो करें, वरना स्किप कर दीजिएगा। तो पहले हदीस देखते हैं, उसके बाद रेसिपी की तरफ चलते हैं। यहाँ पे तकरीबन मैंने हाफ़ kg chicken लिया है, इसको धो के कढ़ाई में रख दिया है। बाकी Ingredients क्वांटिटी आपको साइड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसको धो के साफ़ सुथरा करके कढ़ाई में मैंने रख दिया है। फ्लेम बिल्कुल ऑफ है, फ्लेम ऑन नहीं है। इसमें अभी मैं पानी डालूंगी। पानी मैंने इतना डाला है कि chicken हमारी तकरीबन डूब चुकी है उस पानी के अंदर। तो बस इसमें अभी नमक डालूंगी और इसको मिक्स करने के बाद आपने कवर करके तकरीबन आधे घंटे के लिए रखना है। इससे टेस्ट इस chicken का बहुत ही मज़ेदार आएगा। तो आपने ये स्टेप ज़रूर करना है। अगर आप आधे घंटे के लिए नहीं रखना चाहते तो कम अज़ कम दस मिनट के लिए आप इस chicken को कवर करके इसी पानी के साथ छोड़ दें। दस मिनट बाद आप इसका कवर हटाएं और इसके बाद हमने क्या करना है कि इसमें डालना है Oil। तेल डालने के बाद भी हमने इसको अच्छे से मिक्स करना है। अच्छा, highway स्टाइल जो chicken karahi होती है उसमें क्या होता है कि तेल बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। मैंने इतना ज़्यादा यूज़ नहीं किया, क्यों नहीं किया वो भी मैं आपको आगे बता दूंगी। मैंने अभी इतना ज़्यादा Oil नहीं यूज़ किया, वो बहुत ज़्यादा तेल डालते हैं। मैंने थोड़ा ही तेल डाला है। उसके बाद मैंने फ्लेम इसकी ऑन कर दी है। अब बस और कुछ भी नहीं डालना, बस इसमें नमक है, chicken के अंदर पानी है और Oil है। बस इन्हीं चीज़ों को हमने पकने देना है इतना कि इसमें अच्छा सा बॉयल आ जाए। देखिए बॉयल आ गया। अब बॉयल जब आ जाए तो आपने क्या करना है कि हरी मिर्चें लेनी है। इसका कलर देखें chicken का हमारा चेंज हो चुका है, तकरीबन वाइट वाइट हो रही है हमारी chicken. ये मतलब एक ही टाइम पे ये बॉयल भी हो रही है और फ्राई भी हो रही है, समझ लें बस यही है। पानी जब तक ड्राई नहीं हो जाएगा ना इसको हमने पकाना है और हाई फ्लेम पे हमने पकाना है। अभी हमने क्या करना है, इसमें बॉयल आ गया है तो हरी मिर्चें लेनी है। हरी मिर्चों को आप बीच में ऐसे कट लगा लें, हरी मिर्चों को बीच में से कट लगा के और इस chicken के अंदर आप शामिल कर दें। देखिए मैं आपको हरी मिर्च दिखा रही हूँ, बीच में से कट की हुई है मैंने। इसको बस chicken के अंदर शामिल करें और इसको मिक्स करके जब तक इसका पानी ड्राई नहीं होता इसको हाई फ्लेम पे आपने पकाना है। अच्छा, चम्मच आप ज़्यादा नहीं चलाइएगा वरना आपकी जो chicken है वो टूट भी सकती है। तो थोड़ा थोड़ा आप इसको चलाइएगा ताकि ये जले नहीं। बाकी इसको ज़्यादा नहीं आप छेड़िएगा। जब तक पानी नहीं ड्राई होगा तब तक हमने हरी मिर्चों के साथ ही इसको पकने देना है। ये देखें पानी ड्राई हो गया। रेस्टोरेंट में क्या होता है कि वहाँ पर लोहे की कढ़ाई होती है तो वो जलती नहीं है। घर में जो स्टील या सिल्वर वगैरह की कढ़ाई होती है वो ज़्यादा जल्दी जल जाती है। तो कढ़ाई ज़्यादा ना जले इस बात का ख्याल रखना, थोड़ी बहुत तो जलेगी। तो जब ये पानी ड्राई हो गया इसका तो Adrak Lehsan paste इसमें अच्छी क्वांटिटी में जाता है। Adrak Lehsan paste आपने इसमें डालना है और बस अब इसको chicken के साथ इतना फ्राई करना है कि कच्चेपन की स्मेल Adrak लहसुन की बिल्कुल ख़त्म हो जाए, बिल्कुल भी ना आए कच्चेपन की स्मेल। हमारा Adrak लहसुन जो है वो अच्छे से पक जाए और ये chicken का कलर आप देख लें प्यारा सा हो गया है। इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और जब पानी डलता है ना chicken में तो ये नरम भी रहती है, बहुत ज़्यादा कड़क भी नहीं होती, नरम रहती है पानी की वजह से और तेल की वजह से इसमें कलर भी अच्छा सा आ जाता है। ये फ्राई भी हो जाती है और अंदर से नरम ही रहती है। अच्छा, तो आपने इस वक्त जब आपको लगे कि आपकी कढ़ाई ज़्यादा जल रही है, पानी बिल्कुल ड्राई हो गया, तो अब आप चाहें तो फ्लेम इसकी थोड़ी लो कर सकते हैं आप।
बस मीडियम लो आप कीजिएगा, बिल्कुल लो नहीं कीजिएगा, मीडियम लो फ्लेम पे अभी आप इसको अच्छे से फ्राई कर लें ताकि अदरक लहसुन की जितनी भी कच्ची स्मेल है, रो स्मेल है, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। बस जब ये अदरक लहसुन की स्मेल ख़त्म हो जाए, आपको लगे हाँ ये बस सेट हो गया इसका मामला, तो बस फ्लेम आपने क्या करना है, उस वक्त फ्लेम बिल्कुल बंद कर देनी है, ऑफ़ कर दें। लेकिन अगर आपको लगे कि पानी बिल्कुल ड्राई हो गया उसके बाद भी Chicken कच्ची है, तो आपने क्या करना है, अभी मैंने आपको दिखाया है, इसको कवर करके आप पाँच मिनट लो फ्लेम पे छोड़ दीजिएगा ताकि आपकी Chicken अच्छे से गल जाए। ये देखिए यहाँ पर Chicken की हालत यह है कि अच्छे से गल चुकी है, तो इसको कवर करके पकाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी Chicken ना भी गले तो मैं ऐसे ही आपको बता रही हूँ कि इसको कवर करके लो फ्लेम पर इस टाइम पर आप छोड़ दें यहाँ तक कि आपकी Chicken अच्छे से गल जाए। तो बस जब ये गल जाए तो इसका फ्लेम आप ऑफ़ कर दें, इसको कवर करके साइड में रखें। अच्छा, अब मैं आपको बताती हूँ कि मैंने क्या चेंजिंग की। highway स्टाइल Balochi tikka karahi में क्या होता है कि जब Oil ज़्यादा वो लोग डालते हैं, बहुत ज़्यादा, मैंने इतना ज़्यादा डाला भी नहीं, तो वो Oil बहुत ज़्यादा डालते हैं क्योंकि जब ये प्रोसीजर सारा ख़त्म हो जाता है तो वो Chicken को Oil में से बाहर निकाल लेते हैं, बिल्कुल भी Oil नहीं होता। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा Oil रखा है हमारी इस कढ़ाई में, बलोची कढ़ाई में। आप चाहें तो आप भी Oil से Chicken को बाहर निकाल सकते हैं, मर्ज़ी है आपकी। जो मैंने चेंजिंग की वो मैंने आपको बता दी, मैंने Oil कम डाला है और इस Oil को इसी chicken tikka karahi में मैंने रहने दिया। अब चलते हैं जी Balochi tikka karahi के मसाले की तरफ, जो बहुत ही मज़ेदार होता है, आसानी से बन जाता है। उसके लिए मैंने क्या किया, पिसा हुआ Garam Masala लिया है, Chat Masala लिया है और भुना कुटा Dhaniya Zeera लिया है। भुना कुटा Dhaniya Zeera मैंने ज़्यादा लिया है, ये देखें दो टीस्पून मैंने इसके तकरीबन डाल दिए। और ये Kasuri Methi है, वन फोर्थ टीस्पून मैंने लिया। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे Ingredients मेंशन कर दूँगी इनकी क्वान्टिटी। Pesi Kali Mirch लिया है और यहाँ पर Karahi Masala मैंने टू टीस्पून लिया है। और ये लास्ट में बिल्कुल मैंने Kala Namak डाल दिया है। अच्छा, Karahi Masala आप कोई से भी ब्रांड का ले सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है, आप जो भी Karahi Masala लेना चाहें आप वो ले सकते हैं। अच्छा, इस मसाले में कुछ लोग कुटी हुई लाल मिर्च भी डालते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है, अगर आप डालना चाहें तो वो बिल्कुल डाल सकते हैं। लेकिन क्योंकि इस कढ़ाई की खासियत यह है कि इस तरह से कच्चे मसाले ही बस इसके ऊपर आप डल जाएंगे और हमारी कढ़ाई तैयार है, इसको पकाना नहीं होगा। तो कुटी हुई लाल मिर्च का कच्चा फ्लेवर अच्छा नहीं लगेगा। बाकी हर किसी का अपना अपना टेस्ट होता है, आप चाहें तो डाल सकते हैं। ये हमारा Balochi tikka karahi का मसाला रेडी है। इसको आप चाहें तो ज़्यादा क्वांटिटी में बना के एयर टाइट जार में आप इसको सेव भी कर सकते हैं, दो तीन महीने के लिए कहीं नहीं जाएगा ये मसाला। मैंने फ़िलहाल अभी इसी कढ़ाई के लिए जितना ही बनाया है मसाला, तो ये सारा मसाला मैं इस कढ़ाई में डाल दूँगी। अच्छा, नमक मिर्चें मसाले आप अपनी मर्ज़ी से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो इन सबको मिक्स करेंगे। अच्छा, आपने देखा कि मैंने ना इसमें दही डाली ना टमाटर डाला, क्योंकि इसमें नहीं डलता इस कढ़ाई में, इसमें डलता है Lemon juice भर के। तो ये Lemon juice मैंने इसमें डाल दिया। अगर आपको कोई भी Balochi tikka karahi में दिखे कि टमाटर या दही का यूज़ है तो होती होगी Balochi tikka karahi इस तरह, सबके अपना अपना अंदाज़ होता है। लेकिन highway स्टाइल अगर आप Balochi tikka karahi खाना चाहें तो उसमें टमाटर या दही नहीं डालिएगा, Lemon juice ही डालिएगा, क्योंकि रेस्टोरेंट में इसी तरह से होता है, सब Balochi tikka karahi में Lemon juice ही डालते हैं, दही या टमाटर नहीं डालते। अच्छा, अभी मैंने एक और थोड़ी सी चेंजिंग की, वो ये किया कि मैंने इसमें कोयले का हल्का सा स्मोक दे दिया। और बाहर इस तरह नहीं होता। highway स्टाइल अगर आप Balochi tikka karahi खाएँ तो उसमें कोयले का आपको कोई भी टेस्ट नहीं आएगा, कोयले का कोई स्मोक नहीं देते वो। बस ये आपकी कढ़ाई बिल्कुल रेडी है, तैयार है। क्योंकि ये टिक्का भी नाम है ना, टिक्का Balochi karahi, तो बस टिक्के का थोड़ा सा टच देने के लिए मैंने ये स्मोक दे दिया, बस बहुत कम हल्का सा जायका बस चेंज होगा, उससे कुछ नहीं होगा। अगर आप चाहें तो ये चेंजिंग कर लें, वरना एज इट इज़ छोड़ दें, कोई ज़रूरत नहीं है कोयले का स्मोक देने की, ये मैंने किया है, होता नहीं है। तो बस गार्निशिंग के लिए चॉप करके हरा धनिया मैंने इसमें गार्निश कर दिया है ज़्यादा, क्योंकि इसमें अच्छा लगता है बहुत ज़्यादा हरा धनिया। और उसके अलावा हरी मिर्चें मैंने चॉप करके डाल दी और साथ ही जूलियन कट की हुई अदरक इसमें मैंने ऊपर से गार्निश कर दी है। और ये हमारी Balochi tikka karahi restaurant style highway style बन के तैयार है घर में। देखा कितनी आसान है ना Balochi tikka karahi बनाना। बस मैंने थोड़ी सी चेंजिंग की, एक ऑयल मैंने इसमें से सेपरेट नहीं किया, उसके अलावा कोयले का स्मोक दिया, बस ये दो चेंजिंग की हैं। अगर आप ये करना चाहें चेंजिंग आप भी तो आप कर सकते हैं, वरना इसको स्किप कर दें, कोई ज़रूरी नहीं, मैं बुरा नहीं मानूंगी। तो रेसिपी अगर अच्छी लगी है तो आपको पता है लाइक करना है, चैनल पे नया सब्सक्राइब कर दें और शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग रेसिपी में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।